तो गाइज़ आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं प्रभु सोलोमन के डायरेक्शन में बनी फिल्म कनियान को लेकर, जिसका कि रियल नेम है, हिंदी डब में ये रिलीज़ हुई है hathi mera sathi के नाम से। गाइस बात की जाए फिल्म की लीडिंग कास्ट को लेकर तो लीडिंग कास्ट में नज़र आ रहे हैं, आ रही हैं सॉरी श्रिया पिंगोलकर। वहीं इनके अलावा नज़र आ रहे हैं लेजेंड एक्टर राणा दग्गुबाती और बॉलीवुड एक्टर पुलकित सम्राट। कई फिल्म की बात की जाए तो फिल्म काफ़ी अच्छी है, लेकिन अगर इस फिल्म का कंपैरिजन किया जाए इसी नाम की दूसरी फिल्म hathi mera sathi से, जिसमें कि लीड में नज़र आए थे राजेश खन्ना, गाइस तो उसके कंपैरिजन में ये फीकी फिल्म साबित होगी। लेकिन गाइस फिल्म में काफ़ी ज़्यादा एफर्ट्स दिए हैं राणा दग्गुबाती ने, और इनकी एक्टिंग और जो बॉन्डिंग है जानवरों के साथ, ख़ास तौर पर हाथियों के साथ, काफ़ी अजब दिखाई गई है, काफ़ी अच्छी बॉन्डिंग दिखाई गई है। और आपको बता दूँ कहीं ना कहीं ये फिल्म मोटिवेशनल है और आपको प्रेरित करेगी और आपको पसंद भी आएगी। गाइस आपको बता दूँ इस फिल्म के अंदर एक वक्त तक कहीं ना कहीं पुलकित सम्राट अपोजिट रहते हैं राणा दग्गुबाती के, लेकिन बाद में जब उस उनका हाथी जिसका कि नाम होता है भोला, वो मर जाता है पत्थर गिरने की वजह से, तो कहीं ना कहीं उन्हें फिर मदद करनी पड़ती है लोगों को, लोगों की बोले तो उन लोगों की, उन आदिवासियों की जो कि जंगल में रह रहे थे, ख़ासतौर पर उन जानवरों की, क्योंकि उन्हें उन जानवरों को देखकर अपने भोले की याद आ रही थी जो कि हाथी का नाम है इस फिल्म में। गाइस आपको बता दूँ इस फिल्म को ना कैसा रिस्पॉन्स मिल रहा है एक्चुअल में पब्लिक की तरफ से, वो आपको बताने वाला हूँ। गाइस काफ़ी सारे हिंदी ऑडियंस थे जिन्होंने ये फिल्म नहीं देखी थी, क्योंकि ये फिल्म इससे पहले तमिल और तेलुगु भाषा में रिलीज़ हुई, लेकिन हिंदी में कोई नामो निशान नहीं था, इसीलिए ये फिल्म 18 सितंबर को डायरेक्टली ओटीटी रिलीज़ की गई और इसमें हिंदी ऑडियंस काफ़ी हद तक इन्वॉल्व हो रहे हैं और इस फिल्म को देखना पसंद कर रहे हैं। गाइज़ आप यकीन नहीं करोगे इस फिल्म की I am D rating भी काफ़ी अच्छी है और इसको फिल्म को पसंद कर रहे हैं लोग। वाकई में पॉजिटिव रिस्पांस मिल रहा है इस फिल्म को जो मिलना चाहिए। और ये फिल्म ना उस वक्त सही है रिलीज़ नहीं हुई थिएटर्स में, क्योंकि गाइज़ ये फिल्म ओटीटी पर थिएटर से कहीं ना कहीं ज़्यादा कलेक्शन करने में कामयाब हो रही है और इस फिल्म को पब्लिक भी हद से ज़्यादा पसंद कर रही है। मैं अपनी बात करूँ तो गाइज़ मैं खुद भी इस फिल्म को एट आउट ऑफ टेन की रेटिंग देना चाहूँगा, क्योंकि फिल्म काफ़ी अच्छी है, मोटिवेशनल है और गजब है। गाइज़ आपको वीडियो पसंद आई हो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you guys for watching, keep supporting, bye bye, take care.